cbse Worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 10 science का सिक्स चैप्टर जिसका नाम है life processes, और हमारा transportation in Human Beings वाला टॉपिक चल रहा था, जिसमें हमने एक्टिविटी देखी थी और हार्ट के बारे में स्टडी किया था कि हार्ट कैसे वर्क करता है, कैसे ब्लड पंप करता है, ये सारी चीज़ें देखी थी। तो उसी टॉपिक को हम आज आगे कंटिन्यू करेंगे। तो अगर आपने पिछली वाली वीडियो नहीं देखी तो पहले आप उसे देख लो, क्योंकि उसके बिना ये चीज़ अच्छे से आपको समझ में नहीं आएगा आज का टॉपिक। तो अगर आपको देखना है पिछली वाली वीडियो तो ऊपर एक आई बटन बनकर आ रहा होगा, वहाँ आप क्लिक करोगे तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज का हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक फिगर है, फिगर 6.11, इसको मैंने फ्लो डायग्राम से तो एक्सप्लेन किया था पिछली वीडियो में। यहाँ जो डायग्राम दिया है इसको भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि यहाँ पर देखो ये क्या है, ये आपकी लंग कैपिलरीज हैं। कैपिलरीज के बारे में अभी हम आगे थोड़ा डिटेल में देखेंगे। ऐसे समझ लो जो पतली पतली ब्लड वेसल्स होती हैं, यानी ऐसे पाइप जिनके अंदर से ब्लड फ्लो कर रहा होता है, वही हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं। तो जो छोटी वाली पतली वाली ब्लड वेसल्स होती हैं वो हमारी कैपिलरीज होती हैं, ठीक है। इनका कनेक्शन उस ऑर्गन के जहाँ पर भी ये प्रेजेंट है उसके सारे सेल तक रहता है, ताकि कोई भी चीज़ ब्लड से सेल में जानी हो या सेल से ब्लड में आनी हो तो आसानी से जा सके, ठीक है। पूरा एक नेटवर्क है, एक जाल सा ऐसा होता है। तो मैंने आपको दिखाया भी था इमेज में कि lungs के अंदर जो एल्वियोलाइज होती हैं वहाँ पर ऐसे कैपिलरीज लगी होती हैं जिसके थ्रू oxygen उनके अंदर इंटर करता है, ठीक है। तो ब्लड के अंदर जब oxygen इंटर करेगा तो ब्लड क्या हो जाएगा, ऑक्सीजनेट हो जाएगा, ठीक है, oxygen रिच हो जाएगा। तो लंग से ब्लड जाएगा हार्ट की तरफ, जिससे इसकी पंपिंग हो सके। तो हार्ट में ये पंप होके एओर्टा के थ्रू निकलते हुए बॉडी के सारे पार्ट तक जाएगा, ठीक है, बॉडी के सारे ऑर्गन तक जाएगा। किस ट्यूब के जरिए, किस ब्लड वेसल के जरिए, आपकी जो आर्टरी है उसके जरिए, ठीक है। आर्टरीज क्या होती हैं, वो ब्लड वेसल्स होते हैं, वो ट्यूब्स होते हैं जो हार्ट से निकल रहे होते हैं, यानी हार्ट से जो ब्लड निकालते हैं, ठीक है। तो ये जाएगा बॉडी के सारे पार्ट तक, बॉडी के सारे ऑर्गन तक। तो वहाँ पर भी कैपिलरीज इसी तरह से ब्लड वेसल्स का जाल होगा, ठीक है। तो सारे ही जो बॉडी ऑर्गन की कैपिलरीज हैं lungs को छोड़ के, क्योंकि lungs से तो अभी निकल कर आई है, lungs के अलावा जितने भी पार्ट हैं वहाँ जो कैपिलरीज प्रेजेंट होगी वहाँ ये जाएगी। तो वहाँ भाई जैसा हमने पढ़ चुके हैं कि सेल में रिएक्शन होगी जिससे carbon dioxide रिलीज होगी, वो ब्लड के अंदर चली जाएगी, ठीक है। तो अब जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी कि ऐसा ब्लड है जिसके अंदर carbon dioxide अच्छी खासी अमाउंट में है। देखो डीऑक्सीजनेटेड में भी oxygen प्रेजेंट रहता है, लेकिन पहले की कंपैरिजन में कम हो जाता है, क्योंकि कुछ जो आपके oxygen थे वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर लिए और वो carbon dioxide में कन्वर्ट हो गए। तो इसीलिए हम इसे डीऑक्सीजनेटेड कहते हैं, क्योंकि अब इसमें carbon dioxide की कंटेंट पहले से ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। तो ये बॉडी से निकलकर वेना कावा के थ्रू होते हुए आपके कहाँ जाएगा, हार्ट में। फिर इसकी पंपिंग होगी, पंप से जब निकलेगा तो किसके थ्रू, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है, इसके थ्रू होते हुए lungs में आपका पहुंच जाएगा। और इसी तरह से पूरी साइकिल चलती रहेगी। तो चलिए हम आज का अपना मेन टॉपिक देखते हैं। तो जो सेपरेशन है राइट साइड और लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट का, ये यूजफुल होता है to keep oxygenated and deoxygenated blood from mixing. तो इस पार्टीशन की वजह से जो हमने देखा था, ये मैं फिर से दिखाता हूँ आपको, ये जो हमारा था बीच में, ठीक है, ये क्या था आपका? सेप्टम डिवाइडिंग वॉल था। इसकी वजह से क्या था, ये जो ब्लू वाला है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और जो ये रेड वाला है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये आपस में मिक्स नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो सेपरेशन से ये फायदा होता है। Such separation allow a high efficient supply of oxygen. अब मिक्सिंग ना होने की वजह से oxygen की सप्लाई एफिशिएंट हो पाती है, यानी अच्छी खासी हो पाती है बॉडी पे, बॉडी के पास, क्योंकि बॉडी को किस चीज़ की ज़रूरत है? एनर्जी निकालने के लिए oxygen की। तो जितना ज़्यादा oxygen पहुंचेगा उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन अगर मिक्सिंग हो जाएगी तो carbon dioxide भी ज़्यादा चली जाएगी। देखो ऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी carbon dioxide होते हैं, लेकिन थोड़े होते हैं। अब जो आपका ब्लड है उसकी गैस को अपने साथ ले जाने की कैपेसिटी होगी, जैसे बस हो गई, कार हो गई, उसके अंदर लोगों को ले जाने की कैपेसिटी होती है, भाई इतनी सीट है इतने लोग जा सकते हैं, बाइक पे इतने लोग जा सकते हैं, इससे ज़्यादा लोग नहीं जा सकते। उसी तरह ब्लड की भी एक अपनी कैपेसिटी होती है कि इतनी ही गैस को अपने साथ ले जा सकती है एक बार में। तो मान लो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जो आपका ब्लड है उसकी कैपेसिटी है कि वो टेन यूनिट गैस को ले जा सकती है। अब वो गैस कोई भी हो सकती है, oxygen ले लो या carbon dioxide. तो अगर मान लो मिक्सिंग हो गई तो मिक्स हो जाएगी तो carbon dioxide भी हमारे ऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर इंटर कर जाएगा जो बॉडी की तरफ जा रहा है। तो मान लो फोर यूनिट आपके सी ओ टू आ गया, तो टोटल कैपेसिटी टेन यूनिट की है, तो आपका सिक्स यूनिट oxygen ही जा पाएगा। वहीं अगर मिक्सिंग नहीं हुई तो मान लो सिर्फ एक यूनिट carbon dioxide पहले से प्रेजेंट था, तो अब नाइन यूनिट oxygen जा सकता है। तो जितना ज़्यादा oxygen जाएगा उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा बॉडी के लिए, क्योंकि सेल को oxygen की ज़रूरत है एनर्जी निकालने के लिए, ठीक है। मिक्सिंग ना होने की वजह से हाई एफिशिएंसी के साथ oxygen की सप्लाई हो पाती है, यानी ज़्यादा अमाउंट में oxygen पहुंच पाती है। अब ये मिक्सिंग का ना होना उन एनिमल्स के अंदर यूजफुल होता है that have high energy need, जिनको एनर्जी की ज़रूरत ज़्यादा है, यानी वो ये चाहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा एक बार में oxygen पहुंचे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एक बार में एनर्जी निकले। तो वो एनिमल्स जिनको एनर्जी की नीड ज़्यादा है उनके यहाँ सिस्टम ये होता है कि मिक्सिंग नहीं हो पाती। जैसा आपका बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, मैमल्स में जैसे ह्यूमन आ गए, कैट वगैरह भी आ गई, ठीक है। तो इनको क्या होता है, constantly use energy to maintain their body temperature. तो जैसे बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गई, इन लोगों को क्या होता है कि कॉन्स्टेंटली एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है ताकि अपना बॉडी का टेम्परेचर वो मेंटेन रख सके। जैसे हम ह्यूमन अपना ही एग्जाम्पल ले लें तो हमारे जो बॉडी का टेम्परेचर रहता है वो मेंटेन रहता है, चाहे सर्दी हो या गर्मी हो, बॉडी का जो इंटरनल टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट सेम रहता है। आप इसे टेस्ट भी कर सकते हो भाई, विंटर सीजन में सर्दी के मौसम में थर्मोमीटर लगा के देखो और गर्मी के मौसम में थर्मोमीटर लगा के देखो, तो आपका temperature on an average same ही रहेगा। बाहर का बॉडी का टेम्परेचर भले ही इन्वायरमेंट की वजह से कम ज़्यादा होने लगे, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन बॉडी का टेम्परेचर सेम रहता है। तो ये कैसे सेम रहता है? हमारी बॉडी एनर्जी का इस्तेमाल करके इस टेम्परेचर को मेंटेन रखती है। अब ऐसे एनिमल जो जिनको इन काम के लिए एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी उनको बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो उनका जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो डिपेंड होता है टेम्परेचर इन द एनवायरनमेंट, यानी इन्वायरमेंट का टेम्परेचर कम हो जाएगा तो उनका बॉडी का टेम्परेचर भी कम हो जाएगा, अगर ज़्यादा हो जाएगा तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इन्वायरमेंट के हिसाब से इनका टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है।
तो उन एनिमल्स की अगर हम बात करें, इसमें कौन से आ गए, जैसे कि वो एनिमल्स आ गए जैसे आपका एम्फीबियंस हो गया जिसके अंदर फ्रॉग वगैरह आता है, बहुत से रेप्टाइल्स हो गए, सारे ही नहीं, बहुत से रेप्टाइल जैसे आपका स्नेक हो गया। तो इनके थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं। हमारा क्या है, फोर चैम्बर हार्ट होते हैं। जैसे यहाँ मैं बना के दिखाऊं तो हमारा क्या था, फोर चैम्बर था, ठीक है। ऊपर वाले आपके एट्रियम थे, ये आपका लेफ्ट एट्रियम था, ये आपका राइट एट्रियम था, ये राइट वेंट्रिकल था, ये लेफ्ट वेंट्रिकल था, ठीक है। तो टोटल फोर चैम्बर थे। लेकिन वो एनिमल्स जिनको अपने बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, इन्वायरमेंट के हिसाब से जैसा होना चाहे हो जाता है, तो उनके क्या होते हैं, थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं। इनमें आपका एम्फीबियन हो गया और बहुत से रेप्टाइल हो गए। तो ये टॉलरेट कर लेते हैं कुछ मिक्सिंग, यानी थोड़ी मिक्सिंग उनके में चल जाती है, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की, कि थोड़ा मिक्सिंग हो जाए तो भी चल जाएगा, क्योंकि हमें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं है। एक बार में कम ही एनर्जी निकलेगी। कम एनर्जी कैसे निकलेगी, जब कम oxygen पहुंचेगा, और कम oxygen तभी पहुंचेगा जब उसमें मिक्सिंग हो जाएगी, तो carbon dioxide भी पहुंच गया उसके अंदर, ठीक है। अच्छा, फिश की हम बात कर लें तो इनके साथ क्या होता है, इनके सिर्फ टू चैम्बर हार्ट होता है। तो ये सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर चैम्बर हार्ट इनके होते हैं, ह्यूमन का आप एग्जाम्पल ले सकते हो। थ्री चैम्बर हार्ट की बात करें तो एम्फीबियन और बहुत से रेप्टाइल्स हो गए। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि टू चैम्बर हार्ट किसका होता है या फिश का क्या कितने चैम्बर हार्ट होते हैं, तो आप बताना कि ये टू होते हैं, ठीक है। तो इनके टू चैम्बर हार्ट होते हैं। अब इसमें कहानी क्या होती है, ब्लड पंप होता है गिल्स की तरफ, वहाँ ये ऑक्सीजनेट होता है और पास हो जाता है डायरेक्टली पूरी बॉडी की तरफ, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि जैसे फिश की हम बात करें तो फिश का ये क्या है, हार्ट है। हार्ट से क्या निकलेगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलेगा और यहाँ ये पहुंचेगा गिल्स के पास, ठीक है। हमने देखा था गिल्स से कैसे जो वाटर एब्जॉर्ब, यानी वाटर के अंदर जो oxygen प्रेजेंट होती है उसी को एब्जॉर्ब करती है फिश की जो गिल्स होती है, ठीक है। तो उस oxygen के जरिए ये जो ब्लड हो जाएगा ऑक्सीजनेट हो जाएगा। तो अब गिल्स से जो ब्लड निकलेगा वो कहाँ जाएगा, बॉडी के पास जाएगा, ठीक है, बॉडी के सारे पार्ट तक जाएगा। फिर बॉडी से निकल के ये वापस हार्ट में पहुंच जाएगा। तो एक बार हार्ट ने पंप किया तो गिल्स तक पहुंचा, फिर बॉडी के सारे पार्ट्स तक पहुंचा, फिर वापस हार्ट में पहुंच गया। लेकिन हमने अपना ह्यूमन वाला देखा तो उसमें क्या हो रहा था, जैसे ये वाला मैंने जो दिखाया था कल, lungs से चला और lungs तक पहुंचने में दो बार हार्ट के पास पहुंचा, ठीक है, दो बार इसे पंपिंग की जरूरत पड़ी। एक बार lungs से निकल के हार्ट में गया, दोबारा सेल से निकल के हार्ट में गया। तो फिश के केस में जो ब्लड होता है वो goes only once through the heart in the fish during one cycle of passage through the body, यानी एक बार में वो एक ही बार हार्ट से पास हुआ। वहीं दूसरी तरफ it goes through the heart twice during each cycle in other vertebrates. Vertebrates क्या होते हैं, ये आपने पढ़ा होगा नाइन्थ में, जिनके ट्रू वर्टिब्रल कॉलम होते हैं, ठीक है, यानी मूवेबल उनकी रीढ़ की हड्डी होती है। तो उनकी बात हो रही है, इसमें ह्यूमन बीइंग से आ गए। तो इंसानों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक साइकिल में दो बार हार्ट से पास होता है, जैसे कि मैंने दिखाया था। तो इसको हम क्या कहते हैं, डबल सर्कुलेशन, यानी दो बार सर्कुलेट हुआ, दो बार हार्ट से ब्लड पास होकर गया एक साइकिल में।
यानी लंग से निकला तो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट बॉडी पहुंच गया, उसे हार्ट के पास जाने की जरूरत पड़ी ताकि उसकी पंपिंग हो सके। फिर हार्ट से निकला, जब बॉडी पर गया तो बॉडी से निकलने के बाद ऐसा नहीं कि डायरेक्ट लंग पे पहुंच गया, इसे फिर पंपिंग की जरूरत पड़ी तो फिर से हार्ट पे गया, तब जाके lungs में गया। तो दो बार इसका सर्कुलेशन हो गया हार्ट के अंदर एक साइकिल में, लंग से लेकर lungs तक, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स की बात करें तो आप कह देना यहाँ पर डबल सर्कुलेशन हमें देखने को मिलता है। वहीं फिश केस में सिंगल सर्कुलेशन मिलता है, यानी एक बार हार्ट से ये निकला तो गिल्स में भी चला जाएगा, बॉडी में भी चला जाएगा और फिर वापस अपना हार्ट में पहुंच जाएगा, ठीक है। ये हो गई कहानी यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं हम। अब यहाँ थोड़ा सा हम blood pressure को समझ लेते हैं। The force that blood exert against the wall of the vessel is called blood pressure. तो blood pressure क्या होता है? जैसे ही आपका ब्लड वेसल है, इसके अंदर ब्लड फ्लो कर रहा है, तो जब ब्लड फ्लो करेगा तो ये इस वॉल पे फोर्स लगाएगा। भाई कोई भी हो, जैसे घर के अंदर पाइप भी अगर उसके अंदर भी पानी फ्लो कर रहा होता है तो पाइप की जो वॉल होती है ना, कोई भी दुनिया का फ्लूइड हो और कैसा भी पाइप हो, अगर वो पाइप के अंदर फ्लो कर रहा होगा वो लिक्विड, तो उसकी जो वॉल होगी उस पर फोर्स लगाएगा। तो ब्लड भी क्या करेगा, जो ब्लड वेसल्स हैं उसकी वॉल पर यहाँ पर फोर्स लगाएगा, ठीक है, ऐसे ऐसे फोर्स लगाएगा। तो यही जो फोर्स लगाता है, या हम ये भी कह सकते हैं प्रेशर लगाएगा, क्योंकि प्रेशर क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो एरिया के हिसाब से जो फोर्स लग रही है, तो बेसिकली यहाँ प्रेशर की बात होती है। तो जो प्रेशर ब्लड लगाएगा ब्लड वेसल की वॉल्स पर, वही हमारा क्या कहलाएगा, blood pressure. तो सिंपल सी ये बात हो गई। अब ये जो प्रेशर होता है वो आर्टरीज के अंदर ज़्यादा होता है और वेन्स के अंदर कम होता है। आर्टरीज के अंदर ज़्यादा क्यों होता है? भाई देखो, ये हमारा हार्ट है, हार्ट से जब ब्लड निकलता है तो किसके थ्रू निकलता है, आर्टरी के थ्रू। और हार्ट के अंदर जब जाता है तो किसके थ्रू जाता है, वेन के थ्रू, ठीक है। तो वेन्स में जो ब्लड जा रहा होगा हार्ट की तरफ, उसका प्रेशर कम होगा क्योंकि वो पंप कराने के लिए जा रहा है। प्रेशर कम है तभी तो पंप के लिए जा रहा है। और हार्ट से जब ब्लड निकल रहा होगा तो हार्ट ने अभी पंप किया है तो प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है, इसीलिए आर्टरीज के अंदर प्रेशर आपका क्या होता है, ज़्यादा होता है, और वेन्स में आपका जो प्रेशर है वो कम होता है, ठीक है। अब ये जो प्रेशर होता है ब्लड का इनसाइड द आर्टरी, आर्टरी के अंदर, ठीक है, अब हम बात किसकी करेंगे, आर्टरी के, वेन्स को अब छोड़ दो। आर्टरी के अंदर जो प्रेशर होता है वो भी दो तरीके से होता है, एक कम वाला होता है, एक ज़्यादा होता है। कैसे कम ज़्यादा होता है? तो pressure of blood inside artery during ventricular systole, जिसे हम कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, यानी जो आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सिकुड़ते हैं, तो उस समय जो प्रेशर जनरेट होता है उसे हम systolic pressure कहते हैं। और वो प्रेशर आर्टरी के अंदर, ठीक है, दोनों में आर्टरी की बात हो रही है, ventricular diastole यानी रिलैक्सेशन के टाइम, यानी जब आपके वेंट्रिकल रिलैक्स करते हैं उस समय जो प्रेशर जनरेट होता है उसे हम diastolic pressure कहते हैं। कहने का क्या मतलब है, इसको मैं दिखाता हूं डायग्राम से। अब इस डायग्राम में यहां देखो, अगर हम बात कर लें लेफ्ट वेंट्रिकल की, तो लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड कब इंटर करेगा? जब ये वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा यानी एक्सपैंड करेगा, जगह बनाएगा कि हाँ भैया ब्लड आ जाओ, तो रिलैक्स पोजीशन में इसके अंदर ब्लड एंटर करेगा। तो हम बात ये कर रहे हैं कि जब रिलैक्स पोजीशन होगी तब जो है जो ब्लड है वो इसके अंदर एंटर करेगा। तो जब ब्लड इस वेंट्रिकल के अंदर आ रहा होगा उस समय कोई प्रेशर होगा ब्लड का, तभी तो आ रहा, बिना प्रेशर के तो मूव ही नहीं कर पाएगा। तो उस समय जो प्रेशर होगा उसे हम diastolic pressure कहते हैं। ठीक है, इतनी बात हो गई। अब क्या होगा, ये जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा, सिकुड़ेगा, दबाएगा अपनी वॉल्स को, तो ब्लड क्या होगा, आगे की तरफ जाएगा, बॉडी की तरफ निकल जाएगा। ठीक है, यानी अब हार्ट से ब्लड बाहर आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि जो आपके वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, वो कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो कॉन्ट्रैक्ट के केस में यानी आपका जो कॉन्ट्रैक्शन है इस केस में क्या होगा, जो ब्लड है वो बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो जब ब्लड बाहर निकल रहा होगा तो उस समय भी कोई प्रेशर होगा, तो वो जो प्रेशर होगा उसे हम systolic pressure कहते हैं। ठीक है, ये दोनों प्रेशर आप समझ गए। एक वेंट्रिकल के रिलैक्स करने वाला प्रेशर है और एक कॉन्ट्रैक्ट करने वाला प्रेशर है। तो अब साथ ही में ये भी चीज़ आप बता दो कि वेंट्रिकल के अंदर जब ब्लड आ रहा होगा तब प्रेशर ज़्यादा होगा कि जब वेंट्रिकल से ब्लड बाहर यानी हार्ट से ब्लड बाहर निकल रहा होगा तब प्रेशर ज़्यादा होगा। भाई हार्ट के अंदर पंप करने के लिए आया है, यानी जब हार्ट से निकलेगा तब इसका प्रेशर ज़्यादा होगा। ठीक है, तो वेंट्रिकल से जब ये बाहर निकल रहा होगा तब इसका प्रेशर ज़्यादा होगा, जब वेंट्रिकल के अंदर पंप होने के लिए इंटर कर रहा होगा तब प्रेशर इसका कम होगा। तो रिलैक्स पोजीशन में इसका जो प्रेशर होता है वो 80 एम एम एच जी होगा, अभी हम देखेंगे। और कॉन्ट्रैक्ट के केस में इसका प्रेशर 120 एम एम एच जी होगा। ठीक है, सेम कहानी ये राइट वेंट्रिकल के लिए भी अप्लाई होगी। ठीक है, तो दोनों की हम बात कर लें तो वेंट्रिकल के केस में वेंट्रिकल्स के रिलैक्सेशन और वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन की बात हो रही है यहाँ पर। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, जो नॉर्मल systolic pressure है यानी कॉन्ट्रैक्शन वाला, जब हार्ट से ब्लड बाहर निकल रहा है तो आपका 120 एम एम ऑफ एच जी है। और जो डायस्टोलिक वाला प्रेशर है यानी रिलैक्सेशन मोड में जब आपका जो वेंट्रिकल है वो रिलैक्स कर रहा है, उसके अंदर ब्लड भर रहा है, तो कितना प्रेशर है, 80 एम एम ऑफ एच जी। अब इसको मेजर कैसे करते हैं ये थोड़ा सा हम देख लेते हैं। जैसे ये पहला वाला जो केस है इसमें दिखा रहा है कि जो blood pressure है नॉर्मल वो कितना होता है, 120 बाई एट्टी होता है, यानी 120 आपका सिस्टोलिक हो गया और 80 आपका डायस्टोलिक हो गया। इसी को हमको मेजर करना है। मेजर करने के लिए क्या होगा, आप बीपी मेजर करने वाली मशीन लोगे जिसे हम sphygmomanometer कहते हैं। ठीक है, उसमें क्या होता है, एक ऐसे रबर कफ होता है, ठीक है, ऐसे पट्टे जैसा होता है और उसके अंदर एयर भरी जा सकती है। तो पहले ये आर्म पर ऐसे हम लपेट देते हैं, ठीक है, और उसके बाद ये देख सकते हो यहाँ पर ऐसे एयर भरने वाला, इसको दबाएंगे तो ये जो रबर कफ है इसके अंदर एयर भरेगी। जब एयर भरेगी तो आर्टरीज को दबाएगी, प्रेशर लगाएगी, ठीक है। और यहाँ पर एक तो प्रेशर गॉज होता है, ये जो मेज़र करता है कि कितना प्रेशर है। ये प्रेशर कौन सा होता है, इस कफ के अंदर जो हमने बांधा है जिसके अंदर एयर भर रहे हैं, तो एयर भरते जाएंगे तो प्रेशर इसका बढ़ता जाएगा और आर्टरी को वो दबाता जाएगा, ठीक है। ये भी बात आप याद रखना, जो हम blood pressure मेजर करते हैं वो आर्टरी में मेजर करते हैं, ठीक है।
यहाँ पर हम वेन्स की बात नहीं कर रहे हैं, तो आर्टरीज में ही दोनों प्रेशर मेजर करते हैं। तो ये जो आपको 120 दिखा रहा है ये किसका प्रेशर है? ये कफ का प्रेशर है जो हमने बांधा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर अब हम इसको दबाते जाते हैं और इसके अंदर एयर भरती जाती है। जितना एयर भरेगी उतना ही हमारे आर्म्स पर प्रेशर लगाएगी, ठीक है। जब यहाँ प्रेशर लगेगा तो हमारी आर्टरीज क्या होंगी, वो दबने लगेंगी, क्योंकि ट्यूब ही तो है, पाइप जैसा तो है ही है, तो ये दबने लगेगा और काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाया जाता है। यानी लगभग मान के चलो आप 200 एम एम एच जी का प्रेशर लगाया जाता है, जिससे ये जो आर्टरी है पूरी तरह से ब्लॉक हो जाए। तो देख रहे हो आर्टरी अब क्लोज हो गई, अब ब्लड यहाँ इसके अंदर नहीं आ सकता। तो ये कह रहा है यहाँ पर कि जो प्रेशर है कफ में वो 120 के ऊपर है। तो इतना हमने सेटिंग कर दी। अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे स्टेथोस्कोप, ठीक है, और यहाँ पर इसका ये हिस्सा हम अपने कान में दोनों लगाएंगे और यहाँ पर जैसे देख रहे हो ये आर्म पे लगाएंगे, ठीक है। और अब क्या करेंगे, हम प्रेशर को कम करेंगे। कैसे कम करेंगे, यहाँ देख रहे हो एक वॉल्व टाइप का यहाँ पर लगा हुआ है गोल सा, इसको जो हम घुमाएंगे तो यहाँ से एयर निकलना शुरू होगी। जब एयर निकलेगी तो प्रेशर कम होगा, ठीक है, दबाव इसका कम होगा। तो कम करते जाएंगे, कम करते जाएंगे, एक टाइम आएगा जब प्रेशर 120 के नीचे जैसे ही पहुंचेगा, यहां पर एक साउंड आपको सुनाई पड़ेगी। साउंड क्यों सुनाई पड़ेगी, क्योंकि देखो जो blood pressure लगा रहा है वो कितना है 120, और बाहर से जो आप कफ के थ्रू प्रेशर लगा रहे हो वो 120 से जैसे ही कम होगा, यानी ब्लड वाला प्रेशर जैसे ही ज़्यादा होगा तो blood pressure ज़्यादा होने की वजह से ये फ्लो करने लगेगा, ठीक है। अब इसको कफ रोक नहीं पाएगा क्योंकि कफ का जो प्रेशर है वो 120 से कम हो गया है, तो ब्लड यहाँ निकलेगा। जैसे ही यहाँ ब्लड निकलेगा, वैसे भी आप जनरल भी एग्जाम्पल देखे होंगे, जब किसी खाली जगह से पानी इंटर करता है तो एक साउंड से निकलती है। पानी जब अपना टैप खोलते हो तो उस समय जब पहली बार पानी निकलता है तो एक साउंड से, एक टकराव सी साउंड सुनाई पड़ती है। तो बिल्कुल यहाँ पर खाली हो गया था आर्टरी हमारी, तो यहाँ पर जब पहली बार ब्लड इंटर करेगा तो एक साउंड देगा। तो वो साउंड जैसे ही आपको सुनाई पड़े, यहाँ पर देख लो कि क्या प्रेशर है, तो वही प्रेशर आपका कौन सा हो जाएगा, systolic pressure हो जाएगा, ठीक है, जो कि हमारा 120 नॉर्मल पर्सन के लिए होता है। अब प्रेशर को आप कम करते जाओगे, वॉल घुमाते जाओगे, एयर इससे कफ से निकालते जाओगे, तो एक टाइम आएगा जो साउंड है वो स्टॉप हो जाएगी, अब साउंड आपको सुनाई नहीं पड़ेगी। तो जैसे ही साउंड गायब हो उस समय प्रेशर देख लो कितना है। तो यहाँ देखोगे नॉर्मल पर्सन का कितना दिखाएगा, 80 से थोड़ा नीचे दिखाएगा। तो हम रफली उसको 80 मान लेते हैं कि भाई नॉर्मल पर्सन का कितना है 80। तो इस तरह से मेजर किया जाता है। पहली साउंड जब सुनाई पड़े तो वो प्रेशर जो होगा वो आपका systolic pressure होगा, जो कि नॉर्मल पर्सन के लिए 120 होता है। और जब साउंड जैसे ही गायब हो जाएगी तो वो आपका जो प्रेशर शो करेगा वो आपका diastolic pressure होगा, जो कि नॉर्मल पर्सन के लिए, हेल्दी पर्सन के लिए 80 होता है, ठीक है। अब जो आपका blood pressure है जिस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू मेजर किया जाता है उसे हम sphygmomanometer कहते हैं।
अगर blood pressure आपका हाई आ रहा है, मान लो जो पहली साउंड है आपको 140 पे सुनाई पड़ रही है या 150 पे, तो हमारा नॉर्मल तो 120 होता है, ज़्यादा है तो उसका मतलब हम क्या कहेंगे कि क्या प्रॉब्लम है उस बंदे को, hypertension की प्रॉब्लम है, यानी blood pressure इसका हाई है। ये कैसे कॉज होता है? Cause by the constriction of arterioles. Arterioles आपकी क्या होती हैं? देखो ऐसे होता है ये, जैसे ये आपकी आर्टरी जा रही है, यहाँ से एक ब्रांच निकली जो किसी ऑर्गन की तरफ जा रही है, ठीक है, यहाँ पर कोई ऑर्गन है, वहाँ पर कोई एक ब्रांच आर्टरी से जो निकलती है, तो इस ब्रांच को हम क्या कहते हैं, आर्ट्रियोल्स, ठीक है। तो इन आर्ट्रियोल्स के अंदर जैसे मैं बनाऊँ, यहाँ पर ये हमारी आर्ट्रियोल्स है, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन हो जाता है, कोई चीज़ ऐसे जमने लगती है, ठीक है, ब्लॉकेज हो जाता है, तो इसको कम जगह मिलेगी, जब कम जगह में ब्लड फ्लो करेगा तो सीधी सी बात इसका प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाएगा, जितना स्पेस हम कम करते जाएंगे उतना ही ज़्यादा इसका प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है। तो इसलिए जो ब्लड का प्रेशर है वो बढ़ जाता है, क्योंकि आर्टियोल्स के अंदर कंस्ट्रक्शन हो जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, increase resistance to blood flow. तो जो ब्लड फ्लो है भाई, सीधी सी बात है, कोई चीज़ जम जाएगी तो ब्लड के फ्लो को रोकेगी, रेसिस्ट करेगी। अगर ये ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी जितना ज़्यादा स्पेस कम होती जाएगी, तो आखिर में ये प्रॉब्लम हो सकती है, it can lead to rupture of an artery. तो आर्टरी आपकी फट सकती है, उसमें ब्रेकेज हो सकता है, और जब फट जाएगी तो क्या होगा, उसके अंदर ब्लड है तो इंटरनल ब्लीडिंग होने लगेगी, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, तो ये था हमारा आज का टॉपिक, इसे आज हम यहीं तक रखते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। और इस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हो, चाहे साइंस की या और सब्जेक्ट की, तो आप प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हो। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.